स्वागत है आपके एक नई वीडियो में। तो भैया पहले शुरुआत करने वाले हैं पेपे टोकन से, ठीक है। तो पेपे टोकन यहाँ पर देख लो, मैंने आपको सुबह ही बताया था कि भैया पेपे से थोड़ा सा बच के रहना। रीज़न क्या है, क्योंकि देखो यहाँ पर क्रैश आने लग गया। तो यहाँ से आप अगर मेजर करोगे तो 22% का भैया क्रैश आ गया है। जिन्होंने टॉप पे लिया होगा पेपे टोकन उनका तो भैया लॉस ही लॉस है। बाकी मैं आपको बता दूं प्रॉफिट इनका है, प्रॉफिट उनका भाई जिन्होंने नीचे लिया हुआ है, ठीक है। तो मैं आपको प्रमोट करके नहीं बता रहा इस टोकन को, लेकिन हाँ मैं आपको एक चीज़ ज़रूर कहूँगा कि यहाँ पर ना मोमेंटम कहीं ना कहीं पेपे टोकन में लूज़ हो रही है। यहाँ पर अगर 15 मिनट के चार्ट फ्रेम में दिखाऊँ, वैसे देखो इस टाइम पे टेक्निकल इतना फॉलो होता नहीं, लेकिन 15 मिनट के हिसाब से देखोगे आप तो ये एक लेवल था जहाँ से कि पेपे टोकन को सपोर्ट लेके ऊपर जाना चाहिए था। लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, देखो लिक्विडिटी पहले नीचे की खा गया, नीचे की लिक्विडिटी यानी कि यहाँ पर जो लॉन्ग वाले थे जिन्होंने यहाँ से लॉन्ग करा होगा भाई उनके स्टॉप लॉस यहाँ होंगे, तो यहाँ पर देखो स्टॉप लॉस हंट हो गए। अब पेपे टोकन जा रहा है ऊपर, एक एरिया है जो मेरे हिसाब से एक ठीक है, ठीक ठाक एरिया है, जिसके ऊपर को जिसके ऊपर आपको थोड़ा सा नज़र डालना है। और नज़र कौन सा डालना है, ये पूरा एरिया है मेरे भाई, ये पूरा लिक्विडिटी का एरिया है। तो जितने भी लोग यहाँ पर शॉर्ट करके बैठे होंगे ना, तो उनके सबके स्टॉप लॉस इस एरिया में। तो मेक श्योर कि अगर पेपे टोकन इस एरिया में आता है तो थोड़ा सा नज़र रखिएगा, क्योंकि यहाँ से फिर आपको फॉल देखने के लिए मिल सकता है। लेकिन I am not a financial adviser, मैं आपको अभी भी बोलूँगा कि पेपे टोकन से दूर रहें, पेपे कॉइन में इन्वेस्टमेंट ना करें, ये सिर्फ एक गैम्बलिंग है, गैम्बलिंग के तौर पे देखें, ठीक है। अब पहली अपडेट की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर भाई पहली अपडेट कहाँ से आ रही है भाई, पहली अपडेट आज हमारी आ रही है केन्या से, ठीक है। तो केन्या आप सभी को पता है एक केन्या कंट्री है एक, ठीक है। और यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। तो भाई क्या अपडेट है, अपडेट ये है केन्या के अंदर कि भाई जितने भी क्रिप्टो करेंसी मार्केट हैं, ठीक है, उनके ऊपर टैक्स लगेगा अब केन्या के अंदर। मैं आपको एक न्यूज़ दिखा देता हूँ, तो ये रहा भाई, ठीक है। तो nft के ऊपर और क्रिप्टो के ऊपर या जितने भी ऑनलाइन इन्फ्लुएंसर्स हैं, ठीक है, जो कंटेंट क्रिएट करते हैं, इवन उनके ऊपर crypto tax देना पड़ेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो तीन percent crypto tax currency tax है, उसके बाद फिफ्टीन परसेंट जो ऑनलाइन कंटेंट है उसके ऊपर टैक्स है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये पूरी पेजेस हैं, इनको आप अगर रीड करना चाहो तो रीड कर सकते हो। बाकी बस खबर यही है कि तीन परसेंट crypto tax लगा हुआ है, और ऊपर से अगर आप देखोगे तो कंटेंट जो इन्फ्लुएंसर्स क्रिएट करते हैं फाइनेंस के ऊपर, उसके ऊपर से उसके ऊपर भी अब केन्या में टैक्स देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आर्टिकल है आपके सामने, you can check it out. और बाकी इसमें कुछ है नहीं इतना खास, मैं आपको सीधा मुद्दे की बात पे लेके चलता हूँ। मुद्दे की बात यह है कि भैया अगर आप binance के ऊपर जाओगे और binance में आप देखोगे p2p, तो आप एक चीज़ देखोगे भैया ये जो सेलर्स हैं ना p2p वाले, यानी कि ये तो भैया जो रिटेलर हैं उनको लूट रहे हैं। किस तरह से भाई, नब्बे रुपये का एक usdt, ninety one rupees का एक usdt, ninety two का एक usdt आपको मिल रहा है, बहुत महंगा मिल रहा है। मैं आपको कई वीडियो में बता रहा था कि देखो यहाँ पर वेरीफाइड का एक ऑप्शन है, तो वेरीफाइड का जो ऑप्शन है, ये जो ब्लू वाला आपको टिक दिख रहा है, ये क्या दिखा रहा है, ये दिखा रहा है verified merchant with high trading volume, यानी कि हाई ट्रेडिंग वॉल्यूम है इसकी और ज़्यादा ट्रांजैक्शन करता है और ये वेरीफाइड है। तो भैया जो भी लोग कह रहे हैं ना हमसे कि p2p में भैया हम किस तरह से चुने एक अपने बायर को या सेलर को। तो ये देखो जो ब्लू टिक, ये जो येलो टिक है ना, ये वाले जो है जेन्युइन है, लेकिन भाई जेन्युइन बेशक सही, लेकिन इस टाइम आप लेके क्या करोगे यार, इतना महंगा, इतना प्रीमियम रेट में आपको usdt मिल रहा है, तो बिल्कुल भी मत लो मेरे भाई। 91 का usdt कौन लेता है यार, 91 का 90 का usdt लेके क्या फ़ायदा क्रिप्टो करेंसी मार्केट में इन्वेस्टमेंट करने का। INR से अभी कोई भी फ़ायदा नहीं है, क्योंकि usdt आपको इतना महंगा मिल रहा है, ठीक है। और सारे के सारे आप देख लो, इसका रीज़न क्या है, रीज़न यही है। पहली बात तो ये है कि p2p scam बढ़ रहे हैं, तो लोग फियर में हैं, और जब लोग फियर में होते हैं और जिनको इन्वेस्टमेंट करना है, तो जो सामने वाली पार्टी है वो किस तरह से फ़ायदा उठा सकती है, प्रीमियम रेट में बेचे भाई, ठीक है। तो ये आप देख लो। बाकी आने वाले टाइम में हो सकता है कि ये जो रेट है ये गिरेंगे, सो एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है, ठीक है, p2p के ऊपर। सो अभी तो आपके लिए नहीं है, जो सेलर्स के लिए या बायर्स के लिए उनके लिए है ना, तो आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। अब सीधा बढ़ते हैं भैया, यहाँ पर देखो अपना पेपे टोकन आ रहा है ना, ऊपर की साइड आ रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर हम देख लेंगे जो भी होगा इसमें। सो अभी मैं आपको डायरेक्ट लेके चलता हूँ bitcoin के ऊपर। सो भाई bitcoin में क्या है, bitcoin अभी उनतीस हज़ार के करीब ट्रेड कर रहा है। मैंने ऑलरेडी आपको बता के रखा हुआ है कि ये जो लेवल है, देखो अभी bitcoin जो है एक बहुत लंबे सिमेट्रिकल ट्रायंगल के अंदर फंसा हुआ है। सिमेट्रिकल ट्रायंगल क्या कहता है, या तो ऊपर की साइड टूटे या नीचे की साइड टूटे। खैर मैं पैटर्न के ऊपर इतना फोकस नहीं करता अभी। ये आप देखो, ये सिमेट्रिकल ट्रायंगल है, जिधर की साइड ये टूटेगा, जिधर की साइड भी ये टूटेगा उधर की साइड आपको अच्छी खासी वॉल्यूम देगा। अगर ये 30 से ऊपर टूटता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर 27 से नीचे टूटता है तो बियरिश हो जाएगी, ठीक है। तो सिमेट्रिकल ट्रायंगल के अगर ब्रेकआउट देखने हैं आपको तो 30 हज़ार का लेवल ऊपर की साइड है और 27 हज़ार लेवल नीचे की साइड है, इसके ऊपर अपनी नज़र रखिएगा। बाकी थैंक यू सो मच, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिएगा। Bye, take care and be safe. Crypto currency जिंदाबाद, क्रिप्टो मार्केट जिंदाबाद, क्रिप्टो इन्वेस्टर जिंदाबाद।